हेलो एवरीवन, आप सभी को फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत है आप सभी के अपने ही चैनल में। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे और मैं भी बहुत अच्छी हूँ। और आज दिन है मंगलवार का और अभी हो रहा है इवनिंग का टाइम और मैं और अर्पित सो के उठे हैं। और देखिए मैं थोड़ा सा रेडी भी हो गई हूँ और अर्पित को अभी मैं रेडी कर देती हूँ। रेडी मतलब जो स्वेटर वगैरह पहनाना होता है ना वो, तो मैं उसको बोल रही थी कि फुल स्वेटर पहना दूँ, लेकिन वो <laughs> पहनने के लिए राज़ी नहीं हुआ है। और उतना ठंडी भी नहीं लगता है, वो जल्दी जल्दी ना पसीना हो जाता है। और अभी करीब चार बज रहा था शाम के, तो मैंने पहनाया नहीं है। और मैं देख रही हूँ, देखिए इसके पैर में ना मच्छर ने काट लिया है, तो उसको अभी मैं दवाई दे दूँगी, जो सुदौल स्प्रे आता है ना तो वो लगा दूँगी। और देखिए वहाँ पर उसके फोरहेड पर भी है एक काटा है, तो मैंने देखा नहीं, सो रही थी ना हम दोनों, तो यहाँ पर उसको काट लिया है। पता नहीं मच्छर कहाँ से घुस गया। और देखिए कहाँ कहाँ पैर में काट दिया है। तो मैं उसको सुदौल लगा रही हूँ। सुदौल लगाने से क्या होता है, जल्दी से इसका रिएक्शन जो है कट जाता है और ठीक हो जाता है जल्दी। तो मैंने लगा दिया, थोड़ा सा ठंडक भी लगेगा तो अच्छे से ठीक हो जाएगा। और देखिए इसके दोपहर में मैंने इसकी चोटी बनाई थी और देखिए क्या हो गया है। जो सो के उठे थे ना तो हम दोनों का ही बाल खुल गया था। मेरा भी सोते हैं तो थोड़ा बहुत ख़राब हो ही जाता है। और आप लोगों को वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लग रही है तो प्लीज़ लाइक और शेयर कीजिए अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और मेरी इसी तरह सपोर्ट करते रहिएगा आप लोग। बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों को दिल से। हेलो एवरीवन, आप सभी को फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत है आप सभी के अपने ही चैनल में। कैसे हैं आप सब लोग, आ, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और मैं अभी बहुत अच्छी हूँ और अभी इवनिंग का टाइम हो रहा है तो आप सभी को गुड इवनिंग। अभी बज रहे हैं चार बजकर पाँच मिनट। तो अभी आज आज बार है कौन सा, हाँ आज मंगलवार है। और मैं अभी और अर्पित मैं और अर्पित दोनों सो रहे थे और सो के उठ गए थे। और फिर मैं भी रेडी हुई हूँ, थोड़ा सा मतलब बाल बना लिए हैं। और जब सोते हैं ना तो बाल बिखरा हुआ होता है ना तो अच्छा नहीं लगता, तो थोड़ा सा मैंने बाल को सही कर लिया है। अर्पित को भी मैंने थोड़ा रेडी कर दिया। और उसको मैं बोल रही हूँ कि स्वेटर पहन लो, फुल स्वेटर, लेकिन उसको नहीं पहनना है। और हाँ क्या होता है अभी उतना ठंडी भी नहीं लग रहा है, तो अगर थोड़ी देर बाद लगेगा तो मैं उसको पहना दूँगी। और <laughs> मुझे ठंडी लग रही है तो देखिए मैंने पहन लिया है स्वेटर और उसको हाफ स्वेटर मैंने पहना दिया है। और जो शर्ट अभी
आज हम दूध खाते दो।
<laughs> तुम्हें बोलो ना, अर्पित क्या बोल रहा है पता है? अर्पित बोल रहा है कि मैं जूस पी रहा हूँ ना, वो भी बता दीजिए। तो जूस पी रहे हो ये फ्रूटी? हाँ, कौन ला के दिया आपको?
ये कौन दिया आपको फ्रूटी? पापा ने।
हाँ हाँ
ऐसे नहीं, ऐसे नहीं खाते। हाँ
फुलाते ना
এইভাবে আসছে না, এরকম করে খাও, চলে আসছে।
ना।
तो ये जो शर्ट है ना, ये थोड़ा सा गर्मी लगता है इसमें, इस वजह से, और इसको पसीना आ जाता है। अगर मोटा कुछ पहना देंगे ना तो उसको पसीना आ जाएगा और फिर <laughs> उससे कोई फ़ायदा नहीं है, इससे वैसे भी उसमें जुकाम हो जाएगा अगर पसीना रहेगा अंदर तो। इसलिए मैंने यही डाल दिया है इसको। और अभी सॉक्स पहना दूंगी और चलूँगी, मुझे खाना बनाना है। और आज ना सुबह से बहुत बड़ी दिक्कत हो गई है। मेरे जो गैस का ओवन है, बड़ा सा वाला जो साइज, मतलब इस साइड में जो है मेरा बड़ा वाला ओवन, तो उधर का ठीक से जल रहा है, इधर का ठीक से नहीं जल रहा है। तो छोटा वाला जो है उसी से मुझे काम चलाना पड़ेगा। उस साइड में जल रहा है अच्छे से, लेकिन इस साइड से पता नहीं क्या हो गया, जल नहीं रहा है, थोड़ा थोड़ा मतलब निकल रहा है। तो कुछ खाना वाना नहीं बन रहा है उसमें। तो देखती हूँ खाना बनाने में भी टाइम लग जाएगा। ऐसे मुझे दो दोनों तरफ मैं यूज़ कर लेती हूँ ना तो आ, बहुत जल्दी जल्दी खाना बन जाता है, लेकिन सुबह से ये दिक्कत मुझे झेलना पड़ रहा है आज। पता नहीं क्या होगा, अगर ठीक नहीं होगा दुकान में दे, मतलब हस्बैंड आज बोले हैं।
আর কালকে একটা দুধের ভেঙে তুলে যেতেন।
हाँ हाँ रोज तो हस्बैंड को आ, मैंने बोला तो उन्होंने बोला कि अभी जब ड्यूटी से आएंगे शाम के टाइम पे वो देखेंगे रात में आके, अगर ठीक कर पाएंगे वो खुद तो अच्छी बात है, अगर नहीं कर पाते हैं तो उसको दुकान में देना पड़ेगा। <laughs> अगर ठीक नहीं होगा तो मुझे नया ख़रीदना पड़ेगा। अभी देखती हूँ। तो आज जैसे तैसे मैं <laughs> एक ही उस साइड में ही बनाऊंगी। एक साइड का जल रहा है, छोटे वाले जो होता है ना उसमें अच्छे से जल रहा है, लेकिन इधर शायद रोटी पकाते हैं ना तो रोटी मैं सेंकती हूँ ना तो उससे जो आटा होता है वो निकल के गिरता है, तो उससे जाम हो जाता है। तो वही हुआ होगा कुछ, क्या हुआ पता नहीं। <laughs> अभी बहुत बड़ी दिक्कत है ये। तो चलिए मैं खाना बनाना स्टार्ट करती हूँ, वैसे भी मुझे टाइम लगेगा आज। चलिए मैं खाना बनाती हूँ। और ये देखिए ये इसने फिनिश कर दिया। दोपहर से ये पी रहा है, आधा पिया था फिर सो गए हम दोनों, और उसके बाद आधा भी फिनिश कर दिया है इसने। अभी अर्पित क्या खाओगे नाश्ते में? भात। <laughs> भात खाना है नाश्ते में? हाँ क्या बोल रहे हो?
মা,
हम्म
লাল লাল টমেটোতে একটা পকেট আছে।
हम्म
হুম, কত টমাটার।
आहा, टमेटो खूब मिष्टी, वाह टमेटो खूब मिष्टी।
মা, আমাকে তো দেখাই যাচ্ছে না
हम्म দেখা যাচ্ছে না।
কেন? কেটে লাগে তোমার হাতে সুন্দর করে দু হাতে দুই হাত। কই হ্যাঁ, নীল হয়নি, সকাল হয়ে গেল।
हम्म
হ্যাঁ।
तो यहाँ पर देखिए हम लोग आ गए हैं, मतलब हम लोग मतलब देखिए अर्पित भी है यहाँ पर, इसलिए मैंने बोला। तो चलिए सब्जी काट लेती हूँ। और आज मैं ज़्यादा सब्जी नहीं बनाऊँगी और बहुत सिंपल तरीके से खाना बनाऊँगी, क्योंकि गैस जो है एक तरफ है, जल नहीं रहा है, तो एक ही तरफ से मुझे बनाना है और टाइम लग जाएगा, इसलिए मैं जल्दी जल्दी आ गई हूँ किचन में ताकि टाइम पे खाना बन जाए। उसके बाद मैं अर्पित को भी टाइम दे पाऊँगी। तो आज मैं गाजर, बीन्स और थोड़ा सा आलू डालूंगी, उसके साथ थोड़ा सा प्याज, मतलब एक प्याज डालूंगी। तो सबको मिला के एक सब्जी बनाऊंगी सूखी सी, तो वही बनेगा। और उसके साथ मैं बनाऊंगी टमाटर आलू की सब्जी, तो वो बनेगा और चावल बनेगा। यही हमारा आज का डिनर बनेगा। और कद्दू की सब्जी मैं सुबह बनाई थी, लंच के टाइम पे हम लोग खाए थे रोटी और कद्दू की सब्जी, तो वो कद्दू की सब्जी भी थोड़ा रह गया है, तो वो भी हम लोग खा लेंगे। सब्जी जो बच जाता है ना, तो मैं थोड़ा बहुत ही सब्जी बनाती हूँ, अगर थोड़ा सब्जी रह जाता है तो सबको मिला जुला के फिनिश कर देती हूँ उसी दिन। उसके दो मतलब एक दिन बाद वो सब्जी मैं रखती नहीं हूँ फ्रिज में, और ज़्यादा दिन तक रख के ना उसको खाना भी नहीं चाहिए।
सब्जी। तो ये देखिए सब्जी को अभी मैं वॉश कर लेती हूँ। और अर्पित को वहाँ बैठ बैठ के <laughs> थोड़ा बहुत मैंने पढ़ा भी लिया है आधा, और <laughs> आधा भी खाना बनाने के बाद मैं पढ़ाऊँगी। जो ऐसे ही करके बच्चे पढ़ते हैं, एक टाइम बैठ के तो मतलब एक दो घंटा बैठ के तो पढ़ेगा नहीं, तो इसी तरह से मैं काम करती रहती हूँ और उसको पढ़ाती रहती हूँ बोल बोल के, और वो भी बोलता है। मैं उसको बोलती हूँ अभी बताओ ए बी सी डी बोलने लग जाओ, तो वो बोलने लगता है। इस तरह से पढ़ा लेती हूँ। तो ये देखिए आलू जो है, मैं टमाटर की सब्ज़ी बनाऊंगी आलू डाल के। तो आलू को मैंने बॉयल होने के लिए रख दिया है। ये जो नया वाला आलू आता है ना, तो वो वाला है, और इसकी टमाटर आलू की सब्ज़ी बहुत टेस्टी लगता है। अब थोड़ा सा मैं पानी डालूंगी, और छोटे छोटे आलू था यहाँ, तो उसका छिलका मैंने उतार दिया है और फिर मैं उसको बॉयल होने के लिए रख दूंगी। तो इधर बॉयल हो रहा है और इधर देखिए क्या हो रहा है, हमारा टमाटर आलू का मसाला मैं पीस रही हूँ।
কি কি এটা? হ্যাঁ কি এটা? আবার সেই কালকে বলেছিলে আমি বলেছিলাম নিয়ে কত তিত্তি হয়ে দিল।
এবার দাও। হ্যাঁ হ্যাঁ, তুমি খুব সুন্দর করেছিলে, ওই জন্যই তো টেস্টি হয়েছিল এত।
আর আর তোমরা কে করতে পারো না
আমরা পারি না অর্পর মতো, অর্প এত সুন্দর টেস্টি করে, আমরা পারি না।
নিয়ে তোমরা কি করে দাও এটা এখানে। আবার
अर्पित क्या कर रहे हो बता दो सबको, ये क्या कर रहे हो आप?
मसला ठोक रहा हूँ,
मसाला ठूक रहा हूँ ना, मसाला पीस रहा हूँ।
पीस रहा हूँ।
हाँ, मम्मी पापा को नहीं आता ये काम करना ना, मम्मी को तो बिल्कुल ही नहीं आता।
हम्म
हाँ, अर्पित ही सब काम कर देता है मेरा, है ना अर्पित?
हाँ।
हाँ अच्छा, नीचे का नहीं देना है, ठीक है, ऐसे ही कर दो, ठीक है। हो गया, अभी मैं करूँ?
नहीं नहीं हुआ, पूरा করে নেব।
नहीं हुआ। <laughs> मैंने टमाटर और आलू की सब्जी जो है चढ़ा दिया है। अभी सिर्फ ये मसाला डालूंगी, जब पक जाएगा तब, और बस हो जाएगा। थोड़ा सा पानी डालूंगी,
तब तक हम प्रार्थना करेंगे, प्रार्थना
उसके बाद पढ़ा सुनाना, बोला पढ़ाई करेंगे।
पढ़ाई करेंगे।
हाँ अर्पित पढ़ाई करेगा, उसके बाद मम्मी का खाना बन जाएगा तब ना पढ़ाई करोगे ना।
हाँ हाँ।
हाँ अर्पित गुड बॉय है।
মা মা ঠিক দোকান ঠিক আছে, স্কুল আছে।
हाँ हाँ হ্যাঁ আচ্ছা আচ্ছা,
হ্যাঁ একটু
এবার দাও, আমি করবি।
কেন?
হুম, দাও দাও দাও, ছাড়ো।
तो ये देखिए टमाटर आलू की जो सब्जी है वो बन गई है। और इसमें मैंने वो मसाला जो पीस के अभी हम लोगों ने पीसा ना, वो मसाला मैंने डाल दिया है। तो ये सब्जी अभी मैं निकाल के फिर मैं चढ़ा दी हूँ कढ़ाई को। और वहाँ पर मैंने तेल डाला सरसों का, उसके बाद डाला है राई, और राई अच्छे से चटक गया। उसके बाद ये देखिए मैंने जो काट के रखे थे ना गाजर, बीन्स, आलू और एक प्याज है, तो सबको मिला के एक सूखी सी सब्जी बनाऊंगी। तो ये सब्जी मतलब ये भाजी टाइप का होता है, भुजिया टाइप का, तो ये अच्छा लगता है खाने में। और आप लोगों ने देखा होगा कि मैंने कितना थोड़ा सा तेल डाला है, और थोड़ा सा तेल डाल के ही मैं डाल बनाती हूँ ये जो भुजिया टाइप का जो भी बनता है वो। और यहाँ पर देखिए मैंने थोड़ा सा नमक डाला और हल्दी, इसमें नमक ज़्यादा नहीं पड़ता है। अगर ज़्यादा नमक डाल देंगे तो ये सब्ज़ी जो है अच्छा नहीं लगेगा खाने में, क्योंकि गाजर वगैरह है ना, तो इसमें ज़्यादा नमक नहीं पड़ता है, गाजर मीठा मीठा सा होता है ना। तो ये देखिए सब्जी को भी मिला दूंगी और इसमें पानी वगैरह कुछ नहीं डलेगा और मसाला कुछ भी नहीं डालूंगी। आप लोग चाहे तो इसमें मिर्च पाउडर ऐड कर सकते हो। तो वो सब्जी बन गई है। और वो देखा आप लोगों ने कि कद्दू की सब्जी भी रखा हुआ है थोड़ा सा, सबको मैंने गरम कर लिया है सबको, मतलब कद्दू की सब्जी को। और ये देखिए ये है जो मैंने अभी काटा है, सब्जी बनाया है तो वो, और ये है टमाटर आलू की सब्जी। तो सभी खाना बन गया है। अभी मैं अर्पित को एक क्या बोलते हैं बेसन का चीला भी बना के दी हूँ और वो, वो खा चुका है, इवनिंग का जो नाश्ता होता है वो। और उसके बाद देखिए ये आ, मैंने दूध गर्म किया है और दूध के साथ अभी मैं उसको दे देती हूँ बॉर्नवीटा, तो ये भी पी लेता है आसानी से। आ, कुछ कुछ दिन हो मतलब था जब <laughs> वो पीता नहीं था बॉर्नवीटा वगैरह कुछ भी नहीं पीता था, दूध भी नहीं पीता था अच्छे से। अभी उसको क्या हो गया, बहुत मतलब खुद वो जिद कर कर के मांगता है कि अभी दो मुझे बॉर्नवीटा, तो मैं उसको दे दी हूँ। और मैं यहाँ पर बना रही हूँ अपने लिए चाय। तो सारा खाना बन बनने के बाद जो बैठने का सुकून होता है ना, बहुत अच्छा होता है। तो मैंने सोचा चलो मैं चाय बना लेती हूँ, और चाय और एक रोटी बच गया है तो वो रोटी भी मैं खा लूँगी चाय के साथ। और खाना वाना सब हम लोग फिनिश कर लेंगे, मतलब इवनिंग का जो नाश्ता होता है वो। और उसके बाद देखिए मैं आ गई हूँ उसको पढ़ाने के लिए।
तो यहाँ पर देखिए मैं उसको पढ़ा रही हूँ, मतलब जो ड्राइंग होता है वो अभी अर्पित का ड्राइंग क्लास चल रहा है। वो खुद ही लेके आया और बोला पहले ड्राइंग करेंगे उसके बाद ही मैं ए बी सी डी लिखूँगा। तो चलिए उसी की मर्ज़ी से अभी कर लेते हैं। तो बच्चे की अगर मर्ज़ी ना हो ना कि ये अभी नहीं पढ़ेंगे तो वो कभी नहीं पढ़ता और अच्छे से जिद कर जिद में जिद में अड़े रहता है। तो मैंने सोचा चलो यही कर लो, और ये भी अच्छी बात है कि कलर भी उसको पहचान में आ रहा है कि कौन सा कलर है क्या नहीं है। तो चलिए मैं उसको पढ़ा लेती हूँ और मिलती हूँ मैं नेक्स्ट ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, good night.